हे एवरीवन, आज हम जानेंगे simple microscope and compound microscope में क्या बेसिक सा डिफरेंस होता है, क्योंकि मेरे वीडियो पे बहुत कमेंट आते हैं इससे रिलेटेड। तो पहले सिंपल Microscope के बारे में बात करेंगे। इसमें क्या होता है, एक लेंस होता है जिससे हम क्या कर सकते हैं, जो मैग्नीफिकेशन का काम करता है, और एक आई पीस लेंस होता है, ठीक है। तो टोटल दो लेंस होते हैं, जबकि जो compound लेंस होता है उसमें क्या, compound Microscope होता है उसमें क्या होता है, मल्टीपल लेंसेज होते हैं और एक आई पीस लेंस होता है उससे अलग। तो इसमें मैग्नीफिकेशन क्या होता है as compare to simple Microscope ज़्यादा होता है।